जिस Sunny Deol ने akshay kumar की सास डिम्पल कपाड़िया की बहुत मदद की और एक टाइम पर काफी सपोर्ट साबित हुए वो डिम्पल कपाड़िया के लिए, उसी Sunny Deol ने जब Akshay से मदद मांगी तो अक्षय ने उनकी मदद करने से इनकार कर दिया। इसका खुलासा खुद Sunny Deol ने लेटेस्ट coffee with karan के एपिसोड में किया है। Sunny Deol से जब पूछा गया कि gadar 2 के साथ OMG2 clash हो रही थी, ये बड़ा क्लैश था और क्लैश से बचना चाहिए था, क्या आपने Akshay से बात नहीं की कि क्लैश को रोके या क्लैश नहीं करे? तो इस पर Sunny Deol ने कहा कि मैंने बात की थी। Sunny Deol ने कहा कि मेरी फिल्म gadar बहुत लंबे समय के बाद आ रही थी, इसीलिए मैं नहीं चाहता था कि क्लैश हो, मैं चाहता था कि सिंगल रिलीज हो। इसके लिए मैंने akshay kumar को कॉल भी किया था। मैंने उनसे कहा था कि अगर तुम्हारे हाथ में है तो OMG2 की रिलीज को रोक दो और उसे बाद में रिलीज करो, लेकिन अक्षय ने कहा कि मेरे हाथ में नहीं है, ये स्टूडियो के हाथ में है। तो फिर मैंने कहा कि ठीक है, रिलीज करो, मैं बस Request कर सकता हूं, मैं किसी को फिल्म रिलीज करने से रोक नहीं सकता। और फिर इस तरह से हम आगे बढ़े और हमने फिल्म रिलीज की। वैसे आपको बता दें कि OMG2 और gadar 2 को दोनों को ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला। हालांकि gadar 2 ने तो एक अलग ही हिस्ट्री बना दी और OMG2 से gadar 2 को ज़रा भी फर्क नहीं पड़ा। लेकिन लोग इस बात से हैरान हैं कि जो Sunny Deol akshay kumar की सास डिम्पल कपाड़िया के एक मजबूत सपोर्ट रहे हैं थ्रू आउट लाइफ, उस Sunny Deol की Request akshay kumar ने मानने से कैसे इनकार कर दी। जबकि बात करें OMG2 film की तो खुद akshay kumar one of the studios थे, वन ऑफ द प्रोड्यूसर थे इस फिल्म के एक्टर होने के साथ साथ।